ये घटना 2016 के जुलाई महीने में घटी थी उस वक्त अमेरिका में एक जोकर का आतंग फैला हुआ था ये सच था कि कोई जोकर के कपड़े पहन कर लोगों को डराया करता था मैंने और मेरे एक फ्रेंड जॉन ने माइलो के यहां राद पिताने का प्लान बनाया हम शाम के तीन बजे पहुँच चुके थे हम उसके घर पर मूवी देख रहे थे, स्नैक्स खा रहे थे जो mostly teenagers करते हैं माइलो का घर पार्क के चस्ट बगल में था उस रात हम लेट नाइट तक मूवी देखकर बोर हुच चुकी थे इसलिए हमने decide कि हम कुछ देर पार्क में तहल कराते हैं जब हम पार्क में पहुचे उस वक्त रात के ठीक धाई बज रहे थे हम पार्क में तहलने लगे और साथ ही हम कुछ बाते भी कर रहे थे हम पार्क का एक चक्कर लगा कर जैसे ही पार्क की कॉनर में पहुचे जहां पार्क का बातरूम बना हुआ था वहां हमने किसी को देखा वो एक आदमी था जिसने ब्लैक और वाइट जोकर की कॉस्ट्यूम पहन रखी थी वो बस सीधा खड़ा था वो हमें घूर रहा था और अचानक उसकी गर्दन उसके दाएं कंदे पर जूल गई जैसे कि मैंने बताया था कि उसने कोई मास्क नहीं पहना हुआ था उसका चेहरा बहुत गंदा था और उसके बाल लंबे और चिपचिपे थे और उसके चेहरे पर बहुत भयानक हसी थी उसकी हसी ऐसी थी जिसे बहुत सारे कंकर किरकिरा रहे हों वो हमसे कुछ दूरी पर था लेकिन फिर भी हम उसे देख सकते थी कि वो हमें ही घूर रहा है हम दोनों बहुत डर गए थे हम इतना ज़ादा डर गए थे हम वहाँ से भाग नहीं पा रहे थे इसलिए हम वहाँ से भागने की हिम्मत जुटा रहे थे 3, 2, 1 और उसके बाद हम भागने लगे जुतना तेज हम भाग सकते थे भागते हुए हम सड़क पर पहुँँ चुके थे हमारा पीछा कर रहा था और इस वक्त वो रोड के कोने में लगी स्ट्रीट लाइट के पास खड़ा था उस वक्त वो हमारे पीछे नहीं आ रहा था वो बस खड़ा होकर अपनी डरावनी नजरों से हमें देख रहा था अब तक उसका एक हाथ पीछे था हमारे देखते ही देखते उसने अपने हाथ आगे की और मैंने देखा उसके हाथ में एक बहुत बड़ा किचन नाइफ था मैं डर कर जोर जोर से माईलो की तरवाजे को पीटने लगी माईलो ने हमसे पूछा कि क्या हुआ तो मैंने उसे सारी बातें बताई उसके बाद हमने माईलो की डोर कैमरे से सड़क पर देखा तो हमने उसे देखा वो अभी भी सड़क पर माईलो की घर के आसपास ही घूम रहा था और अब भी उसने अपने हाथ में चाकू ले रखा था ये मेरे जिन्दगी का सबसे दर्रावना मॉमेंट था तभी वो आदमी माईलो की घर के दर्वाजे की ठीक सामने आ गया उस वक्त हम तीनों बहुत जादा डर गए थी तभी अचानक उस जोकर ने अपना चेहरा कैमरे के बिलकुल सामने ले आया ये मेरे जिन्दगी का सबसे दर्रावना मॉमेंट था हम दोनों बहुत डर गए थे तभी अचानक ही वो पीछे पलटा और सड़क पर चला गया उसके बाद वो कहा गया हमने उसे कभी नहीं देखा और ना ही हमने इस घटना के बारे में किसी के सामने जिक्र किया उसके बाद से मैंने रात के वक्त उस पार्क में आना बंद कर दिया